रादे रादे जैस्री किष्णा कहानी संग्रम में हमारे सभी स्रोताओं का हार्देक स्वागत है वक्तो आज की वीडियो में हम मकर संक्रांत पर इश्नान दान किस प्रकार करें कि हमारे जीवन में लंबे समय से चली आ रही धन सम्मंदी परिसानी सदा सदा के लिए खत्म हो जाए जानने से पूर्व यदि आप हमारे चैनल पर नई हैं तो सब्सक्राइब करें वीडियो को सेर इन लाइक अवस्य करें संपूर्ट जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें भक्तो ये बात तो हम सभी जानते हैं कि मकर्शंक्राच में किया गया दान अच्छा फल देने बाला होता है इस दिन हम इशनान आद कर भूंकों को गोजन निर्धनों को धन वबस्त हीनों को बस्त देते हैं तो यह आपके द्वारा किया गया दान हमें सो गुना बढ़कर पुने प्राप्त होता है आज के दिन पित्रों का तरपड कर पूर्वजों को प्रशन कर उनका आसीर्वात पाने का भी सुनेरा मौका होता है मकर शंक्रांत को प्राते जल्दी उठकर नितिकिरिया से निवर्थ होकर किसी भी नदी तालाब में इश्नान कर शूर देव को मिठा जल अर्फित करें और तत्वस्चात अपने पूर्वजों के निमत तरपड करें आज के दिन हम किस प्रकार का दान करें जिससे हमारे जीवन में ग्रहों के अर्शो प्रभाव दूर होकर हम धन वैवब को फ्राफ्त कर निरोगी जीवन व्यतीत कर शकते हैं घर में सकारात मक्ता वनी रहे हमारे घर में वगवती लच्छमी का सदा आगमन हो इसके लिए हम किस चीज का द्यान करें इस सुब दिन सूर्द देव दच्छणाइन से उत्राइन होते हैं इसलिए ऐसी सुब गड़ी में दान धर्म का बड़ाहिम है तोता है मकर शंक्रांती को यदि हम खिचडी दान करते हैं तो घर में शुक सम्रदी आती है इस दिन खिचडी दान कर इसे प्रसाद के रूप में अवश्य ग्रहन करें इस दिन यदि आप खिचडी बना कर प्रसाद के रूप में बित्रिक कर रहे हैं तो खिचडी में तिल अवस ही डालें वक्तो दूसरा दान है तिल दान मकर संक्रांती पर तिल दान करने से हमें त्रदेवों की क्रपा प्राप्त होती है साथी सनी देव की क्रपा शूर देव की क्रपा प्राप्त होती है सपेत तिल दान करने से महालच्मी की क्रपा प्राप्त होती है यदि आप जाते हैं कि आपकी कुंडली में ग्रहों की दसा अच्छी हो तो गुर और तिल का दान अवश्य करें और जब आप पर सून नारान की क्रपा वर्सेगी तो आपके जीवन में मान सम्मान ब्योपार बादा वर रोगों से मुक्ती मिल जाएगी जिन लोगों की जन्म कुंडली में सनी देप की साड़े साती या धाया का दुस प्रवाव होए तो आप इस दिन काले तिलों के साथ काले बस्तरों का दान करें यह दान आप किसी भी निर्दन ब्रहंबड या गरीव को दे सकते हैं यदि आपके कार्ण इस्थल में कैसी भी बादा आ रही है तो उसे दूर करने के लिए मकर संक्रात पर किया गया दान कई जन्मों तक फल प्रदान करता है इस दिन नमक का दान भी विशेस महत रखता है यही कारण है कि लोग खिच्डी में तिल चावल नमक डाल कर फका कर उसे दान करते हैं तो सभी दानों का पुर्ण फल प्राप्त होता है नमक का दान करने से हमारे जीवन में जो परिशानिया अचानक आ जाती है उनका नास होता है इस दिन यदि आप नए बस्त्रों का दान करते हैं तो घर परिवार में शंपन्नता आती है वहीं यदि आप आर्थिक रूप से शंपन्न नहीं है तो आर्थिक परिशानी को दूर करने के लिए सुद्ध देशी घी का दान यदि आप किसी बेदफाठी भामड या लच् आया गया है हमारे शास्त्रों के अंसार भूंके को भोजन करने से हमें मन अनपूडा की क्रपा प्राप्त होती है हमारे घर में अनपूणा की क्रपा से धन अन के भंडार सदा भरे रहते हैं इसलिए यदि इस दिन आप तिल गयहूं बाजरा चावल घी गुड़ सक्कर के बने लड़ू दान करते हैं तो ये सभी ऐसरी प्रदान करने वाले दान होते हैं इस दिन यदि आप किसी दरिद्र ब्रहमड या व्यक्ति को कंमल दान करते हैं तो यह अननत फलदाई होता है कुल मिला कर यदि आप अपने जीवन में शुक संब्रदी ऐसरी आध सब कुछ पाना जाते हैं तो सुद्ध मन से मकर संक्रांती के दिन दान पुन्द कर अपने जीवन को निरोगी तथा शुक में बनाएं तो भक्तो ये थी हमारी आज की प्रस्तुती अगर आपको हमारी प्रस्तुती अच्छी लगी हो तो आप हमारी चेनल को लाइक सब्सक्राइब और स